बसुरल करते हैं अगा है यह पेड़्-1 थेखिए है थो मेंस एपने को फाइड उट करने ओगर अगर अपन देखें तो क्यूब रूट ऑफ ओमेगा क्या होता है क्यूब रूट ऑफ ओमेगा होता है एकस क्यूब मैनस वन एकस क्यूब मैनस वन इसके रूट क्या होते है इसके रूट होते है वन ओमेगा और ओमेगा स्क्वाइर ते बिसिकली अपन देखे तो इसको अपन इस फॉर्म में लिख सक एकषक्यूब मेनस वण अगर पेचिवा डिखे है एक्सक्यूब मैनेस1 के रूट सने यह तो इस इस फॉर्म में लिख सकते हैं सब mikä मृपन ay disp smithouse और यहाँ जगा एक्स मेनस ओमेगा वैल्यू होगा एक्स मेनस ओमेगा स्क्वाइर ठीक है एक्स मेनस ओमेगा स्क्वाइर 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 एक्स मेनस ओमेगा स् इसको बन क्या लिख सकते हैं यहाँ पर इंटू एक्स मिनस ओमेगा इंटू एक्स मिनस ओमेगा इसको अपने कुछ वैल्यू निकालना है वो वैल्यू आपन कैसे फाइंड आट कर सकते हैं यहाँ पर अगर अपने इसको बन कर सकते हैं यहाँ पर तूप मिनस ओमे पर आजएगा इनकलि आपने वापने पास और आचाहेगा यह वैली क्या आगया यहाँ अपने बस 2 की पावर n-1 और इसकी राइट हैट में वाल्यू किया जगा 2-1 1 तो यहाँ अपने बस 2-Omega 2-Omega2 and 2-Omega3 डॉट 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 यहाँ अपने बस 2-Omega2-n-1 यहाँ इसकी वैल्लू हो जाएगी 2 की पावर n-1 तो अगर पने यहाँ पर और option D तो अलड़े रिजग्ट है option C को अगर पने simplify करेंगे तो option C क्या लिखा हुआ यहाँ पर तो option C अगर पर यहाँ पर मैं इसको simplify करेंगे तो यहाँ लिखा हुआ है 2NC0 plus 2N plus 1C1 plus 2N plus 1C2 plus 2N plus 1C of n की पावर क्या है यहाँ यहाँ पर 1 by 2 ठीक है तो option C अगर आपने यहाँ पर यहाँ पर यह लिखा हुआ है 2NC0 plus में क्या लिखा हुआ अपने बस यह लिखा हुआ है 2N plus 1C of 1 अब मैं यहाँ पर option C को manipulate करता हूँ ठीक है तो option C basically क्या है यहाँ पर अगर आपने option C को यहाँ पर simplify करेंगे option C यहाँ पर given है option C 2 की power n-1 ही लिखा हुआ है कैसे इसको मैं simplify करता हूँ यह लिखा हुआ है 2NC0 plus 2N plus 1C of 1 plus में क्या लिखा हुआ अपने बस 2N plus 1 2N plus 1C of 2 plus में 2N plus 2C of 2 plus dot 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 plus में क्या है अपने बस 2N plus 1C of n यह अपने पास इसकी value अपने को find out करना ठीक है इसकी value let's say अपने find out करते है अब मैं यहाँ पर एक expansion लिखता हूँ अपने पास expansion क्या होता है let's say 2N plus 1C of 0 plus 2N plus 1C of 1 plus 2N plus 1C of 2 plus dot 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 plus यहाँ पर अपन देखें इसके लिए terms क्या जाएगा अपने बस 2N plus 1C of n plus में 2N plus 1C of n plus dot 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 plus में क्या जाएगा 2N plus 1C of n और इसकी value क्या जाएगी इसकी value हो जाएगी 2 की power 2N plus 1 ठीक है यह basically इसकी value होगी 2 की power 2N plus 1 अब अगर अपन देखें तो यह value जो होगा यह value होगा इसकी value इतने sum के equal होगा ठीक है यह जो होगा यह आपस में एक दूसरे के equal होगा ठीक है यह value जो आपस में equal होगा एक दूसरे के तो इसको अपन 2Times लिख सकते हैं अब अगर आपने इसकी value देखें, इसकी value क्या आ जाएगा 2n प्लस 1 C of 0 2n प्लस 1 C of 1 फ लस 2n प्लस 1 C of 2 फ दॉत डोट दोट प्लस ये क्या है जाएगा 2n प्लस 1 C of n इसके व Kirk at 2 प्लस 1 दिबाइद बाय टू थी या या जागा 2 की प्लस 2n ये इसके व CV होगी अबहर अपने दिखे दो तो 2N प्लस 1 C0 के वाल्यू क्या होती है, 1, 2N प्लस 1 C1, 2N प्लस 1 C2, 2N प्लस 1 C3, 2N प्लस 1 C3, प्लस में क्या जाएगा, डॉट डॉट रॉट रॉट यहाजगा, 2N प्लस 1 C of N, इसके वाल्यू क्या आगए, 2 की पावर, 2N, अभी इस 1 को अपन कुछ भी लिख सकते हैं, कि c के भी form में लिख सकते हैं तो इसको अपन लेट से यहां पे देते हैं 2n c0 ठीक है 2n c0 2n plus 1 c0 का value 1 और 1 को अपन 2n plus c0 भी लिख सकते हैं जो की question में कि बाण है तो 2n plus 1 c of 1 plus 2n plus 1 c of 2 plus dot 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 यहां पा जगा 2n plus 1 c of n is equal to 2 2 cp2n तो जो option c में bracket के अंदर की value लिखा हुआ है अगर अपन देखे तो option c में ब्रैकेट के अंदर की value लिखा हुआ है उसकी value किसकी एक वाल है उसकी value 2 cp2n लिखा हुआ है ठीक है तो यह देखे तो 2 cp2n और इसका क्या थ है यहां पे square root और minus में क्या था 1 ठीक है यह जो quantity ह यह बेसिकली क्या लिखा हुआ यह लिखा हुआ है 2 की पावर 2N यह जो bracket की quantity है यह 2 की पावर 2N लिखा हुआ है ठीक है तिया कि आज आपने बस्ति यह आपने बस्ति टू की पावर N-1 जो की घिबन क्वांटिटी की value थी यह किसकी value थी यह value थी 2-omega 2-omega square .2-omega 2-omega 2-1 यह इसकी value थी तो option C is the right answer ठीक है